अंबाझरी इलाके में रामनगर शंकर नगर चौक पर इल्यूजन बियर बार के सामने खुलेआम गुंडागर्दी गत 2 नवंबर को तब देखने को मिली जब बार के बाउंसर ने कुछ युवकों को अंदर जाने से मना कर दिया। बाउंसर गौरव पांडे के साथ मारपीट की घटना सड़क परिसर में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। गौरव पांडे की शिकायत पर अंबाझरी पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों के नाम सचिन वाड़े, बॉबी वाड़े, मनप्रीत ठक्कर और मनप्रीत भाटिया है। इन आरोपियों का आपराधिक रिकॉर्ड खंगाला जा रहा है। कुछ आरोपियों पर इसके पहले भी आपराधिक मामले दर्ज हैं। घटना गत 2 नवंबर की रात करीब ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से डेढ़ बजे के दरमियान की बताई जा रही है। इसके कुछ पहले भी इस बार में एक युवक पर जानलेवा हमला किए जाने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। पुलिस इस घटना को उक्त घटना से भी जोड़कर देख रही है। पुलिस सूत्रों के अनुसार प्लॉट नंबर चौवन बाजी प्रभु नगर गोधनी रोड nagpur निवासी गौरव हरिप्रसाद पांडे ने अंबाझरी थाने में मारपीट किए जाने की शिकायत दर्ज कराई है। उसने पुलिस को बताया कि वह रामनगर शंकर नगर चौक स्थित सड़क पर प्लॉट नंबर उनतीस में चल रहे इलूजन बियर बार में बाउंसर का काम करता है। गत 2 नवंबर की रात वह बार में था। इस दौरान आरोपियों ने उसे बाहर घसीट कर ले गए और गाली गलौज करते हुए बेसबॉल के बैट, हाथ के कड़े और घातक शस्त्र से हमला कर जख्मी किया। बार के अंदर कुछ आमंत्रित लोगों के पारिवारिक दीपावली फेस्टिवल शुरू था, इसलिए उसने आरोपियों के बार के अंदर जाने की जिद करने पर मना कर रहा था। बार के अंदर आरोपी दुर्गेश मिश्रा, सचिन वाड़े, बॉबी वाड़े, इकविंदर, मनमीत ठक्कर, मनमीत भाटिया, कीटू हिंगोरानी, अविनाश शर्मा अपने कुछ साथियों के साथ पहुंचा। इन आरोपियों में से एक आरोपी ने बार के अंदर से निकली एक युवती को गले लगाया। युवती के चले जाने के बाद आरोपियों का यह झुंड बार के अंदर जाने की कोशिश करने लगा। बाउंसर गौरव पांडे ने उन्हें अंदर जाने से रोका। इस बात को लेकर उक्त आरोपियों का गौरव के साथ अनबन हो गई। आरोपियों ने गौरव की पिटाई शुरू रखी। इस दौरान जब भीड़ जमा होने लगी तो सभी आरोपी फरार हो गए। घटना के बारे में जानकारी मिलते ही अंबाझरी थाने के पुलिस उप निरीक्षक कोहले सहयोगियों के साथ घटनास्थल पर पहुंचे।
अ, दिनांक तीन तारखेच्या रात्री उशिराची ही घटना आहे. अ, यामध्ये हा जो इल्युजन बार अँड रेस्टॉरंट आहे शिवाजीनगर भागामध्ये, त्या ठिकाणी अ, एक तरुण व्यक्तींचा एक ग्रुप आलेला होता आणि जे बाउन्सर असतात त्या रेस्टॉरंटचे आणि ह्याचे लाऊंजचे, त्यांनी त्यांना आत जाण्यापासून रोखलेलं होतं आणि त्यावरून त्या बाउन्सरसोबत त्यांची वादावादी झालेली होती आणि यामध्ये तो बाउन्सर गौरव पांडे नावाचा आहे, जो फिर्यादी पण आहे आपल्या गुन्ह्यातला, त्याला या लोकांनी हातबुक्कीने मारहाण केलेली आहे आणि त्याला इजा झाल्यामुळे त्याच्या फिर्यादीवरून या एकूण आठ लोकांच्या विरुद्ध आपण दंगा करणे, मारहाण करणे, शिवीगाळ करणे या संदर्भामध्ये अंबाझरी पोलीस स्टेशन येथे गुन्हा दाखल केलेला आहे.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.